भोजपूरी के पावर इस्टार पवन सिन अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर लिखते हैं कि जितना भी सही किया सब गलत लोगों के लिखिया चुकि अब ऐसे में अनुमाल लगाये जा रहा है कि पवन सिन आहत होकर किसी खास वैक्ति या पार्टी से नाता तोड़ सकते हैं पवन सिन इंडिनों चुनाओं को लेकर काफी एक्टिव हैं और ऐसे में इस तरह के पोष्ट सीधे तोर पर यह राजनितिक रूप से जूरता दिखाई दे रहा है इस पोष्ट से अनुमाल लगाये जा रहा है कि पवन सिन अपना पाला बदल सकते हैं हलाकि अधिकारिक त पोष्ट सिन नाइंड्र मोदी के लिए गाना पवन सिन BJP के लिए कई कारिकरम में सरीक होला वहां पर पहुच कर कारिकरम करना और उसके बाद भी पवन सिंग को टिकट मिला और उसके बाद टिकट पर चुनाओना लड़ना कहीं एक संका खड़ा होता है कि पवन सिंग बीजेपी से नाराज चल रहे हैं और ऐसे में अब कमेंट सेक्षन पर नज़े डाले तो आपर अंजना सिंग लिख रही हैं तो अब सही लोगों के स सेक्ष है वह भी लिखते हैं बिल्कुल सही तो देखिए ऐसे में लगातार जो अब पवन सिंगों चाहने वाले हैं वह भी उन्हें सलाह देते नजरा रहे हैं और ऐसे में लगातार चर्चाएं चल रही थी कि पवन सिंग भाजपा के टिकट पर चुनाओन लड़ सकते हैं और पवन सिंग को टिकट भी मिला बीजेपी के तरफ से आसन सोल से और उसके बाद लगातार ट्वीटर पर बिरोध हुआ था जिसके बाद पवन सिंग ट्वीटर हैंडल पर लिखते हैं कि मैं चुनाओन नहीं लड़ सकता हूं और उसके बाद चुनाओन लड़ने से इंक गाना है वो सकता है वह तो खुल कर नहीं सामने आ पा रहा है लेकिन ऐसे वजह माना जा रहा है कि भरतिय जनतां पार्टी से नाराज होकर आहत होकर ये बाते पवंसिन लिख सकते हैं हला कि चर्चाएं अभी चली कि पवंसिन आरजेडी से भी चुनाओ लड़ सकते हैं और भिहार के आरा से चुनाओ लड़ने की संभावना जो है वो फैंस जता रहे हैं हला कि देखिए और आगे क्या कुछ निकल कर सामने आता है वह भी देखना दिल चस्पोगा ऐसे में आपका क्या मानना है कम इंट सेक्षन में रखेगा ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देंडिया टॉप देखते रहें धन्यवाद